किसी ने सच कहा है कि क्राइम की दुनिया वाकई में अजीब होती है, क्योंकि जो दिखता है असल में वो होता नहीं है और जो दिखता नहीं है असल में वो होता है। ऐसे ही एक शख्स मर्डर के केस में जेल में सजा काट रहा था और कुछ दिन के लिए पेरोल पर जेल से बाहर आता है और एक ऐसा प्लान बनाता है कि हमेशा हमेशा के लिए सजा से बच जाए। अब पुलिस उसे देख सकती है लेकिन पकड़ नहीं सकती। आखिरकार उसने ऐसा क्या किया कि कानून उसे छोड़ने पर मजबूर हो गया? तो फिर यह जेल में सजा क्यों काट रहा था? यह केस आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि एक इंसान सजा से बचने के लिए क्या-क्या कर सकता है और ऐसा किसी के साथ भी हो सकता है, इसीलिए इस केस को पूरा जरूर सुने। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल की सेंट्रल जेल का एक कैदी कुछ दिन के लिए पेरोल पर छोड़ा गया था और 29 जून 2019 को जेल को लौटना था। 14 दिन की पेरोल पर जाने के बाद जेल प्रशासन को भी उसके लौटने का इंतजार था। तभी जेल प्रशासन को लोकल पुलिस से एक सूचना मिलती है कि उस कैदी की मौत हो गई है। हत्या के केस में उम्र कैद की सजा मिलने और जेल की जिंदगी से परेशान होकर उसने घर में ही आत्मदाह कर लिया। लेकिन पुलिस ने बताया कि कैदी ने एक सुसाइड नोट भी छोड़ा है जिसमें हैंड राइटिंग भी उसी की है और मौत की वजह भी बताई है। इसीलिए अब उसके सबका पोस्टमार्टम कराकर केस को बंद करने की तैयारी थी। ये जानकर जेल प्रशासन भी उस कैदी के केस को बंद करने के लिए लोकल पुलिस की फाइनल रिपोर्ट का इंतजार कर रहा था। जिस कैदी की मौत हुई थी उसका नाम था राजेश परमार। उसकी उम्र तकरीबन 34 साल थी और वह मध्य प्रदेश के भोपाल के नीलबड़ एरिया के हरिनगर में रहता था। इस पर साल 2014 में हत्या का आरोप था और उसी केस में उसकी गिरफ्तारी हुई थी और साल 2016 में उसे कोर्ट ने आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। इसी वजह से उसे 14 दिनों की पेरोल मिली थी, इसीलिए 15 जून को वो पेरोल पर बाहर आया था और 29 जून को उसकी पेरोल खत्म होने वाली थी। इस वजह से उसे हर हाल में 29 जून को जेल को लौटना था। लेकिन 29 जून की सुबह ही उसके घर से आग की लपटें निकलने लगी थीं, जिसे देखकर आसपास के लोगों ने पुलिस को सूचना दी और तुरंत फायर ब्रिगेड की गाड़ियां और लोकल पुलिस मौके पर पहुंची। आग बुझाने पर देखा गया तो एक युवक पूरी तरह से जल चुका था। चेहरा और शरीर पूरी तरह से जला हुआ था और दिखने में वह मरा हुआ सा लग रहा था। फिर भी पुलिस ने उसे आखिरी उम्मीद तक हॉस्पिटल में भर्ती करवाया और जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। अब पुलिस ने घर की तलाशी ली तो पुलिस को एक सुसाइड नोट मिला जिसमें लिखा था कि पिता की मौत होने से वो दुखी था। अब परिवार में कोई उसे पेरोल भी नहीं दिलाएगा, इस वजह से वह इस दुनिया से अब काफी परेशान हो चुका है और लिहाजा वो आग लगाकर आत्महत्या कर रहा है। इसके लिए कोई दूसरा जिम्मेदार नहीं है। इस सुसाइड नोट के आधार पर पुलिस ने भोपाल सेंट्रल जेल को सूचना दी और अब सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। साधारण सुसाइड केस की तरह पुलिस ने भी इसे एक तरह से बंद कर दिया। इधर पोस्टमार्टम के बाद सबको रिश्तेदारों को सौंप दिया। रिश्तेदारों ने भी सबका अंतिम संस्कार कर दिया। लेकिन इस पूरे केस में 24 घंटे बाद नया मोड़ आया जब वहां की पुलिस को राजेश परमार की पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिली।
रिपोर्ट में लिखा था कि गला दबाकर जान गई है, यानी कि मौत की वजह आग नहीं थी बल्कि गला दबाकर हत्या हुई है। फिर वे इस केस की जांच में जुट जाते हैं और तुरंत मौके से ली हुई सभी फोटोग्राफ अपने पास मंगाते हैं और सभी फोटो को बारीकी से देखते हैं तो समझ में आता है कि मरने वाले शख्स के दोनों पैर एक दूसरे से चिपके हुए थे, जबकि जब भी कोई जलकर मरेगा तो वो तड़पने लगेगा और फिर उसके पैर एक दूसरे से चिपकने के बजाय अलग-अलग होने चाहिए। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं था। दूसरी तस्वीरें देखते हैं, उनमें पता चलता है कि उस शख्स का चेहरा और सीने वाला हिस्सा पूरा जला हुआ था, जबकि हाथ और पैर ज़्यादा नहीं जले थे और अजीब तरह से मुड़े भी थे। इससे यही शक होता है कि कहीं हाथ और पैर बंधे तो नहीं थे। जिस वजह से ऐसा हुआ इसका पता लगाने के लिए पुलिस अधिकारी अपनी पूरी टीम के साथ मौके पर जाते हैं। अब फिर घटना स्थल को बारीकी से देखते हैं, फिर आसपास के लोगों से पूछताछ करते हैं तो पता चलता है कि एक दिन पहले राजेश परमार के साथ दो लोग और भी देखे गए थे। अब पुलिस इस केस की फाइल को बंद करने की बजाय फिर से खोलती है और जांच शुरू करती है। अब पुलिस को यह शक हुआ कि जिसकी मौत हुई है उसकी पहले गला दबाकर हत्या की गई है, लेकिन राजेश को सुसाइड करना ही था तो पहले उसकी हत्या क्यों की गई? अब पुलिस के सामने सवाल था कि गला दबाकर हत्या किसने की, कि कहीं ऐसा तो ना हो कि मरने वाला राजेश हो ही नहीं। अगर ये राजेश नहीं था तो फिर कौन था? इन सब सवालों का जवाब जानने के लिए पुलिस ने उसके मोबाइल नंबर का पता लगाया। अब फिर रिश्तेदारों के जरिए उसका एक नंबर मिला जो जेल से आने के बाद एक्टिव था, लेकिन अब बंद था। उसकी आखिरी कॉल लोकेशन भी भोपाल की थी। जब पुलिस ने उसकी कॉल डिटेल चेक की तो पता चला कि उसने एक निहाल नामक युवक से बात की। अब पुलिस के सामने निहाल को खोजने की चुनौती थी और मन में सवाल भी था कि कहीं निहाल ही तो नहीं मारा गया। इसके अलावा और भी कई सवाल थे। अब फिलहाल पुलिस निहाल की तलाश में जुट गई। फिर पता चला कि निहाल मूल रूप से बिहार का रहने वाला है और पहले राजेश के मकान में किराए से रहता था, लेकिन कुछ महीने पहले दूसरे मकान में शिफ्ट हो गया था। अब पुलिस की जांच में निहाल की लोकेशन गुजरात में मिली। इसके बाद पुलिस की एक टीम गुजरात पहुंची और निहाल को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद जब उससे कड़ाई से पूछताछ हुई तो उसने जो कहानी सुनाई वो बेहद ही चौंकाने वाली थी। निहाल ने बताया कि जेल से पेरोल पर बाहर आने के बाद राजेश ने मुझसे संपर्क किया और फोन पर हमारी बातचीत हुई। इसके बाद राजेश मुझसे मिलने आया तो काफी परेशान था और इमोशनल था, इसीलिए उसने सोचा कि वो दुनिया की नज़र में हमेशा के लिए मर जाए और असल में जिंदा भी रहे। इसके लिए उसने कुछ क्राइम सीरीज देखी। इसके बाद उसने खौफनाक आइडिया अपनाया। इसके लिए उसने घर में रहने वाली एकमात्र मां को पूजा के बहाने 23 जून को घर से बाहर भेज दिया था। इसके बाद साजिश रची कि 29 जून को पेरोल खत्म होने के बाद भी उसे जेल ना जाना पड़े, इसीलिए 28 जून को ही किसी दूसरे शख्स को अपनी जगह पर मारकर कहीं दूर जाने की तैयारी में जुट गया।
इस काम में मदद के लिए उसने मुझे बुलाया, लेकिन मैंने साफ मना कर दिया। इसके बाद उसने एक लाख रुपए का लालच दिया और कुछ पैसे एडवांस भी दिए, इसीलिए उसके झांसे में आ गया। इस तरह 29 जून को पेरोल खत्म होने से ठीक एक दिन पहले यानी कि 28 जून को हम दोनों की मुलाकात हुई। 28 जून की शाम को ही हम दोनों मोबाइल को घर पर छोड़कर घूमने चले गए ताकि लोकेशन ट्रेस ना हो सके। इसके बाद पेट्रोल पंप के पास राजेश को अपनी ही उम्र और लंबाई वाला एक युवक मिला। उस युवक का नाम था राजू रेकवार और फिर दोनों बातचीत करते करते दोस्त बन गए और बातों बातों में दोनों ने राजू को घर पर पार्टी करने और शराब पीने के लिए तैयार कर लिया। और राजू मजदूरी करता था, इसीलिए शराब के लालच में आ गया और राजू भी दोनों के साथ राजेश के घर आ गया। यहाँ पर राजू को दोनों ने खूब जमकर शराब पिलाई। जब उसने अपना होश खो दिया तब राजेश ने उसकी गला दबाकर हत्या कर दी। इसके बाद उसके हाथ पैर भी रस्सी से बांध दिए ताकि अगर जिंदा भी हो तो आग से बच ना सके। हाथ पैर बांधने के बाद उसे फर्श पर लिटाया और घर पर रखी किताबों को उसके ऊपर डाल दिया। अब फिर राजेश ने एक सुसाइड नोट लिखा जिसे कुछ दूरी पर रख दिया ताकि वह सही सलामत पुलिस को सुसाइड के सबूत के रूप में मिल जाए। इसके बाद दोनों ने बाइक से निकाला हुआ पेट्रोल भी डाल दिया ताकि आग से वो पूरी तरह से जल जाए। और चूंकि घर का दरवाजा बाहर से बंद होने पर साजिश का शक हो सकता था, इसीलिए दोनों ने घर के दरवाजे को अंदर से बंद कर दिया और छत के रास्ते बाहर निकल गए। इसके बाद खिड़की से माचिस की तीली को जलाकर अंदर फेंक दिया। इस तरह जब आग की लपटें बढ़ गईं तब दोनों एक साथ वहां से फरार हो गए। साजिश के तहत राजेश ने निहाल का पुराना सिम कार्ड लिया और साउथ इंडिया में चला गया। वहीं निहाल गुजरात आ गया। इसके बाद पुलिस ने निहाल की कहानी की सच्चाई जानने के लिए उस मृत युवक के बारे में पता लगाया तो सच निकला, क्योंकि राजू रेकवार की पत्नी ने 28 जून की रात लोकल पुलिस में गुमशुदगी की शिकायत दर्ज कराई थी। इसके अलावा पुलिस को राजेश के घर से राजू की चप्पल भी मिली थी जिसे उसकी पत्नी ने पहचान लिया था। अब पुलिस और तेजी से जांच करने लगी। अब पुलिस को पूरी कहानी समझ में आ गई थी, लेकिन जब तक राजेश आंखों के सामने नहीं आ जाता तब तक जांच अधूरी थी। अब पुलिस को यकीन हो गया था कि आज नहीं तो कल राजेश निहाल से संपर्क जरूर करेगा। राजेश निहाल का एक पुराना सिम कार्ड भी लेके गया था। इस तरह अगले दिन आखिरकार राजेश का फोन निहाल के पास आ ही गया। अब पुलिस की मौजूदगी में ही निहाल उससे बात करने लगा और राजेश ने निहाल से वहां के हालात के बारे में पूछा कि कुछ गड़बड़ तो नहीं है। निहाल ने बताया कि कोई गड़बड़ नहीं है, पुलिस को कुछ भी पता नहीं चला। इसके बाद राजेश ने कहा कि चेन्नई में उसे कुछ मदद चाहिए, अगर कोई दोस्त हो तो बताना। निहाल ने कहा जल्द बताऊंगा। इसके बाद राजेश ने फोन कट कर दिया। इसके बाद पुलिस ने राजेश को पकड़ने के लिए एक फिल्मी कहानी रची। इस तरह पुलिस ने अपने कुछ लोगों को चेन्नई भेजा और लोकल बनकर उन्हें राजेश से मिलने के लिए कहा। इस तरह निहाल ने राजेश को चेन्नई में रहने वाले अपने दोस्त का जिक्र करते हुए उसका फोन नंबर शेयर किया। इसके बाद राजेश पुलिस वाले को ही निहाल का दोस्त समझकर उससे बात की और उससे मिलने चला गया। और जैसे ही राजेश तिलक रखकर निहाल के दोस्त समझकर उनसे मिलने गया तो उसे गिरफ्तार कर लिया। इस तरह पुलिस एक ब्लाइंड मर्डर केस का खुलासा करते हुए 8 जुलाई 2019 को पूरे केस को मीडिया के सामने लाई। इस केस के बारे में खुद आईपीएस अधिकारी अखिल पटेल बताते हैं कि ये कानून की आंखों में धूल झोंकने वाला था, लेकिन जब बारीकी से केस की जांच हुई तो पूरा सच सामने आ गया। इसके बाद राजेश फिर से सलाखों के पीछे भेज दिया गया और उसके कारावास को कठोर कर दिया। इसीलिए कहते हैं कि कानून के हाथ लंबे होते हैं, अगर सही से जांच की जाए तो कोई नहीं बच सकता।